500 साल का इंतजार खत्म हो चुका है। आखिरकार रामलला अपने गर्भगृह में विराज चुके हैं। देशवासियों को इंतजार था कि रामलला कब अपने घर में आएंगे। तो बता दें कि Ayodhya में 22 जनवरी को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा हो चुका है और वो अपने गर्भगृह में विराजमान भी हो चुके हैं। इस कार्यक्रम की शुरुआत दोपहर 12 बजे से की गई थी। हर तरफ भगवान राम के भजन सुनने को मिल रहे थे। कई जिलों में सुबह से ही कार्यक्रम होने लगे थे। मंदिरों में भीड़ जुट रही थी। जय Shri Ram jaishreeram के नारे भक्त लगातार लगा रहे थे। घरों में सुंदरकांड का पाठ हो रहा था। सारे लोग राम भक्ति में डूब चुके थे। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के दिन को लोग ऐतिहासिक बना रहे थे। इस दौरान जगह-जगह भजन कीर्तन भी हो रहे थे। बड़े-बड़े सितारों से लेकर आम जनता तक 22 जनवरी का सभी का दिल थामकर इंतजार कर रहे थे। आखिरकार सभी का इंतजार खत्म हुआ और रामलला ने अपने दर्शन दे ही दिए। बता दें कि कोई अपनी आंखों से यह देखना चाहता था, लेकिन सभी के लिए ऐसा मुमकिन नहीं था कि वे Ayodhya जाकर रामलला के साक्षात दर्शन 22 जनवरी को कर पाए। ऐसे में सिनेमा घरों के मालिकों ने एक अच्छा तरकीब निकाला था। बता दें कि सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हो रही है, जहां पर यह बताया गया कि 22 जनवरी को पीवीआर और आइनॉक्स जैसे बड़े सिनेमा घरों में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया गया था। इसके साथ ही तमाम मंदिरों के बाहर प्रोजेक्टर लगाए गए थे। साथ ही देश के 70 प्रमुख शहरों में से 170 से अधिक केंद्रों पर इसका सीधा प्रसारण किया गया था। यह कार्यक्रम सुबह 11 बजे से शुरू हुआ था और दोपहर 3 बजे तक देखा जा रहा था। मात्र 100 रुपए की कीमत में पानी और पॉपकॉर्न कॉम्बो की राम भक्तों को दिया गया था, जो सिनेमा घरों के लिए काफी फायदेमंद भी रहा। इसके अलावा बता दें कि हर गली हर मोहल्ले में बड़े-बड़े प्रोजेक्टर भी लगाए गए थे। राम मंदिर को देखकर बहुत से श्रद्धालुजन तो ये भी कह उठे थे कि हम जीते जी स्वर्ग को निहार रहे हैं। करीब 500 वर्षों बाद रामलला अपनी जन्मभूमि पर पुनर्स्थापित मंदिर परिसर में विराज चुके हैं। भगवान के आगमनी के लिए Ayodhya वासियों के साथ साथ देश दुनिया के राम भक्तगण उत्साहित दिखाई दिए और Ayodhya के साथ पूरा देश राममय हो गया और राम भक्ति में झूमता दिखाई दिया। आप इस भव्य नज़ारे को देखकर कैसा महसूस कर रहे हैं, आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।